Hello everyone, welcome back to our channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। जैसा कि आपने टाइटल में देख लिया है, आज आपको सीखने को मिलने वाला है elephant mehndi design, जो कि होगा आपकी ब्राइडल के लिए बहुत ही यूज़फुल, जिसकी मैं देने वाली हूँ आपको टिप्स एंड ट्रिक्स बहुत सारी। इसके अलावा मैंने ये मेरा पार्ट टू है, पार्ट वन मैंने आपको शेयर कर रखा है, ऊपर आई बटन पर क्लिक करके वो आप देख सकते हैं। अगर आपने नहीं देखा हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं उसका लिंक डाल दूँगी। अगर उससे releted आपको कुछ क्वेश्चंस रह गए हो तो मेरे को comment box में कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोनों पार्ट में मैं आपको सारी डिटेल देने की पूरी कोशिश कर रही हूँ। अगर कुछ मिस हो जाता है तो comment box में आप ज़रूर मुझसे पूछ लें। अगर आपको मुझसे थोड़ा सा भी कुछ सीखने को मिल रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे, शेयर कर दे ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे और भी लोगों को ये सीखने को मिल जाए। और ये आप ही का चैनल है यार, सब्सक्राइब तो कर ही देना। बिना टाइम वेस्ट करे चलिए स्टार्ट करते हैं elephant mehndi design का part two. Let's get started.
जैसा कि आपको पता है कि ये मेरा elephant mehndi design का पार्ट टू है। इसमें मैं आपको ब्राइडल से releted elephant के डिज़ाइन सिखाऊंगी। स्क्रीन पे जो आपको साइड में एलिफेंट के डिज़ाइंस दिख रहे हैं, इसकी डिटेल में मैंने वीडियो बना रखी है, जो कि मेरा पार्ट वन था। उसे भी आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। अदरवाइज़ उसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। अच्छा जी, तो एलिफेंट के डिज़ाइन को ड्रॉ करने से पहले थोड़ा सा उसका डिज़ाइन अपने माइंड में सेट कर लेना कि एलिफेंट आखिर दिखता कैसा है, उस अकॉर्डिंग अपन सब क्रिएट कर रहे हैं। मैंने सबसे पहले एलिफेंट का सिर बनाया, कान बनाया, हल्का सा पेट का ड्रॉ किया, फिर मैंने उसकी सूंड बना दी। उसको हल्का सा आगे से उठाया है ताकि थोड़ा सा उसमें लुक आ जाए। आ, ये बहुत ज़्यादा भी आप कर सकते हो, नहीं भी करना चाहो तो चलेगा। वो मैंने लुक के हिसाब से उसको थोड़ा सा ऊपर कर दिया है। अच्छा जी, तो उसके अलावा मैं उनके गले में थोड़ा सा हार जैसा कुछ पहना रही हूँ, घंटी टांग रही हूँ, ताकि वो भी अपने एलिफेंट के डिज़ाइन को अच्छा दिखा सके। तो मुझे अभी फ़िलहाल इसकी पीठ का थोड़ा सा डिज़ाइन थोड़ा छोटा लग रहा है, जो कि ये इनफ नहीं है, तो इसको थोड़ा सा मैं बढ़ा रही हूँ। तो ये आपके अकॉर्डिंग आप सेट सेट कर सकते हैं कैसा क्या रहेगा, आपकी डिज़ाइन कैसा क्रिएट होता है उसके अकॉर्डिंग उसका पूरा रहता है मेजरमेंट। अच्छा जी, इसके अलावा मैं आपको बता देती हूँ कि इस वीडियो में मैं आपको ब्राइडल से releted दो एलिफेंट के डिज़ाइन बताऊंगी बनाना। अगर आपको नहीं अच्छा से समझ आता है तो आप इस वीडियो को थोड़ा सा स्लो करके, स्पीड स्लो करके आराम से इसको देख सकते हो, जिससे ये इजीली आपको समझ आ जाएगा और इसकी आप प्रैक्टिस भी इसके साथ साथ कर पाएंगे। मैं थोड़ा सा फास्ट बनाती हूँ ताकि वीडियो लंबा ना हो। मेरा एलिफेंट का डिज़ाइन क्रिएट हो चुका है, उसमें थोड़ा सा लुक उसको अच्छा दिखाने के लिए मैंने कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें की है, जैसे ऊपर की तरफ अपन कपड़े जैसा कुछ चौकोर टाइप बना देते हैं, जो कि उसकी पीठ के ऊपर होता है। इसमें आप कोई भी डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं। मैंने इसके अलावा कंगूरे की बहुत थोड़ी बहुत डिज़ाइनें ले ली है।
और इसमें कुछ एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा चीज़ें कर दी है जिससे ये अच्छा दिखे। आप अपने अकॉर्डिंग इसमें दूसरी चीज़ें भी ऐड कर सकते हैं। अब मैं बना रही हूँ एलिफेंट की आईज़, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल रखती है इस डिज़ाइन में। इस वीडियो के एंड में मैं आपको देने वाली हूँ ब्राइड से releted कुछ टिप्स, जो कि आपको bridal mehndi बनाते वक्त बहुत ही यूज़फुल रहने वाली है। तो अभी मैंने उसके पीछे वाले कप जो अपन ने बॉक्स बनाया था उसमें एक चेक्स वाला डिज़ाइन ड्रॉ किया है। आप इसके अलावा दूसरी डिज़ाइन कोई भी ले सकते हैं, नेगेटिव फिलअप भी आप इसमें ले सकते हैं अगर आप अच्छे से बनाना जानते हैं तो। अदरवाइज़ अगर आप ये वाली डिज़ाइन भी लेते हैं तो वो बहुत सुंदर लगेगा बनने के बाद। तो इसको अब मैं देने वाली हूँ थोड़ा सा और अच्छे से लुक, जिससे ये मेरे को थोड़ा और अच्छे से उठ के दिख पाए। आगे जो मैं बॉर्डर बना रही हूँ एलिफेंट के, मोटी वाली बॉर्डर जो मैंने बनाई है, उससे मेरा एलिफेंट का डिज़ाइन पूरा प्रॉपर क्लियर दिखेगा। आप ये लाइन बिल्कुल स्किप मत करना, अगर आपने ये लाइन स्किप कर दी तो उससे आपका एलिफेंट का डिज़ाइन प्रॉपर नहीं दिख पाएगा, क्लियर नहीं दिख पाएगा। ओके, फाइनली अब आप मेरे एलिफेंट के डिज़ाइन का फाइनल लुक देख सकते हैं। इसका बिफोर आफ्टर लुक ज़रूर देखिएगा, उस लाइन का कितना फ़र्क पड़ा है वो भी आप मेरे को comment box में ज़रूर बताइएगा। चलिए तो अब आते हैं अपन नेक्स्ट एलिफेंट के डिज़ाइन पे, जो कि होगा अम्ब्रेला वाला एलिफेंट का डिज़ाइन, जिसे आपने bridal mehndi के डिज़ाइन में काफ़ी बार देखा होगा, जो कि आप भी सोचते होंगे यार मेरे को भी बनाना है। तो चलिए इस बार आप भी बना पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, तो अभी आप ये सोच रहे होंगे कि यार मैंने पहले तो सी ड्रॉ किया था, अभी मैंने बैक का डिज़ाइन क्यों पहले ड्रॉ किया है, तो उसका भी एक रीज़न है, वो अभी आपको आगे पता चलेगा। तब तक मैं जो ड्रॉ कर रही हूँ वो आप ड्रॉ करते जाइए। चलिए अभी मैंने बैक का डिज़ाइन ड्रॉ किया, फिर सी ड्रॉ किया, अब मैंने नोज़ ड्रॉ की है उसकी, जो कि मैं अम्ब्रेला से कनेक्ट करने वाली हूँ। तो जल्दी जल्दी आप भी सीख जाइए। के लिए आपको मेरे जैसा सेम ड्रॉ करना पड़ेगा, तो सेम ड्रॉ करिएगा, कोई भी मिस्टेक मत करिएगा। कोई अगर मिस्टेक होती है, नहीं समझ आता है तो मुझसे comment box में ज़रूर पूछिएगा। ओके अच्छा, तो इसके आगे मैं सेम वही ड्रॉ करूँगी जो मैंने पहले वाले में ड्रॉ किया था। तब तक मैं आपको ये बता देती हूँ कि आपको ब्राइडल में इसे कैसे यूज़ करना है। जैसा कि मैंने अभी आगे बोला था, मैं ब्राइडल से releted कुछ टिप्स देने वाली हूँ, तो वो यही है कि आप एलिफेंट के डिज़ाइन को कैसे ब्राइडल के डिज़ाइन में यूज़ करें और कहाँ यूज़ करें। अच्छा जी, तो I hope कि आपने मेरे दोनों पार्ट देखे हो elephant mehndi design के, जिसमें मैंने दोनों में अलग-अलग चीज़ें बताई है। जो मैंने फर्स्ट पार्ट में आपको बताए हैं वो आप mehndi design, bridal mehndi design में बीच में यूज़ कर सकते हैं, मतलब कलाई की इधर, पाम में या बैक हैंड में, दोनों तीनों साइड आप यूज़ कर सकते हैं। केवल स्टार्टअप को छोड़ के, ऊपर स्टार्टिंग को छोड़ के आप बाकी सब जगह उन एलिफेंट के डिज़ाइंस को यूज़ कर सकते हैं।
स्टार्टअप अपन इसलिए छोड़ रहे हैं, स्टार्टअप की जगह सेकंड पार्ट में मैं जो आपको ये एलिफेंट के डिज़ाइन बनाना सिखा रही हूँ, ये आप इजीली यूज़ कर सकते हो और ये आपकी mehndi के डिज़ाइंस का स्टार्टअप बन के ये आपकी mehndi के डिज़ाइन को बहुत ही यूनिक दिखाने वाले हैं। तो एलिफेंट्स का यूज़ करने का मेरे हिसाब से ये वाला ज़्यादा बेस्ट तरीका है। इसके अलावा आपके पास जो हो वो मुझे comment box में कमेंट करके ज़रूर शेयर करिएगा। अगर मुझे अच्छा लगा तो मैं भी ज़रूर ट्राई करूँगी वो चीज़। अच्छा, तो मैंने अभी मेरे एलिफेंट के डिज़ाइन को अच्छे से ड्रॉ कर लिया है, बहुत अच्छे से उसको फिनिशिंग दे दिया और मैं अब ट्रेस करने वाली हूँ उसकी आईज़, जो कि उसको थोड़ा सा अच्छा दिखा देगी। ये शायद मैंने सोच रही हूँ नेगेटिव फिलअप वाला एलिफेंट का डिज़ाइन बनाने का। चलिए देखते हैं आगे होता है क्या, क्योंकि पहले से अपन कुछ नहीं कह सकते mehndi में कि आगे क्या होने वाला है। पहले से कभी सोच के नहीं चलना कि आगे मैं क्या करने वाली हूँ। अभी जो कर रही हूँ मैं वो बेस्ट करूँगी। ठीक है, तो मैंने इसको अच्छे से कर दिया है ड्रॉ। अब मैं इसको लेने वाली हूँ, थोड़ी सी मोटी मोटी डिज़ाइन है जो मेरे बाकी चीज़ों को अच्छे से दिखा पाए। यस, मेरे को यही बेस्ट लगा तो मैंने यही ले लिया। ठीक है, अब मैं इसको करने वाली हूँ डार्क अच्छे से, ठीक है, जो कि इसे अच्छा दिखाएगा। जल्दी जल्दी मैं इसको डार्क कर देती हूँ। हाँ, पर इसको डार्क करेंगे तब दो चीज़ का ध्यान रखना। पहला, इसके जो पैर का दोनों पैर होते हैं ना, उसके बीच में जहाँ लाइन आती है वहाँ अपन को थोड़ी सी एक, एक लाइन इतनी गैप छोड़नी है ताकि दोनों एक दूसरे में मर्ज ना हो और अपना ये डिज़ाइन मैसी ना दिखे, ये फिनिशिंग से दिख पाए। उसके लिए इन दोनों में थोड़ी थोड़ी गैप आपको छोड़नी पड़ेगी। आप इस वीडियो में देख सकते हैं मैंने दोनों पैरों के बीच में फिलिंग करते वक्त थोड़ी सी गैप छोड़ी है, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। ओके, अब इसको अच्छे से फिल करना है। अब मैंने सबसे ऊपर सिर के उधर फिल नहीं किया, उसको हल्का सा मैंने ऐसे ही आ, फिल किया, हल्का सा फिल किया, मतलब आप कह सकते हैं नेगेटिव फिलअप टाइप फिल किया है वो, इसलिए ताकि वो कुछ अलग दिख पाए, इसलिए। ठीक है, उधर आप पूरा फिल कर सकते हो, आपके अकॉर्डिंग सब कर सकते हो। चलिए अब मैं जल्दी से इसको थोड़ा और जल्दी जल्दी फिल कर देती हूँ। आइस का पार्ट मैंने छोड़ा है, इसको मैंने नेगेटिव इसलिए बनाया है क्योंकि मैंने सारे आपको एलिफेंट डिज़ाइंस दिखा दिए हैं, सिर्फ इसको छोड़ के मैंने सारे डिज़ाइंस आपको दिखा दिए थे, तो मैंने ये वाला डिज़ाइन लेना ज़्यादा सही समझा जिसमें आपको सारी डिटेल अच्छे से समझ आ जाए। अब इसमें मेरे को नहीं लगता फ़िलहाल कि मैंने कुछ भी चीज़ ऐसी छोड़ी है जो आपको नहीं समझ आएगी या फिर आप मैंने मिस कर दी हो, पर अगर इनकेस कुछ रह जाता है तो मैं से प्लीज़ comment box में कमेंट करके पूछ लेना, तो मैं ज़रूर आपको बताऊंगी। अब मैं बैक में जो ये पार्ट है, है ना, ये इसमें भी मैं चेक्स का डिज़ाइन लेना सही समझूंगी। इसके अलावा भी आप डिज़ाइन ले सकते हो, बट नेगेटिव फिलअप मत लेना। I hope आपको ये पता होगा कि मैंने ऐसा क्यों बोला है कि वहाँ नेगेटिव फिलअप क्यों नहीं लेना है, because dark और लाइट शेड से मेहंदी बहुत अच्छी बनती है। मैंने एलिफेंट डार्क ड्रॉ किया है, इसलिए मेरे को यहाँ पर लाइट डिज़ाइन रखनी है। ओके डन। चलिए अब अपन बना लेते हैं अम्ब्रेला का डिज़ाइन, जो कि इसके ऊपर बनेगा। एक आ, मैं सोच रही हूँ उसके ऊपर भी मैं एक बार बना देती हूँ आपको। उसमें एक हॉरिजॉन्टल होगा, एक वर्टिकल होगा। अच्छा, तो पहले मैं वर्टिकल ड्रॉ कर रही हूँ, ये पहले वाले एलिफेंट के डिज़ाइन के ऊपर कर रही हूँ ताकि आपको इजीली समझ आ जाए। तो इससे अपन पूरा ड्रॉ कर लेते हैं। मैंने पहले लाइनें ली है और फिर मैंने उसका डिज़ाइन ड्रॉ किया है। सेम इधर अपन हॉरिजॉन्टल में ट्रेस करेंगे, उसमें अपन ने खड़ी लाइनें ड्रॉ की थी, इसमें अपन आड़ी लाइनें ड्रॉ करेंगे। सेम अम्ब्रेला का डिज़ाइन ऊपर जो अपन ने ड्रॉ किया था वही इधर भी ड्रॉ करेंगे, तो वो ड्रॉ हो जाएगा। इसमें आड़े और खड़े का ही फ़र्क, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल का ही फ़र्क है, इसके अलावा बहुत ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है। इसमें आप अम्ब्रेला के अंदर के डिज़ाइन की ट्रेसिंग अपने सॉरी फीलिंग अपने हिसाब से कर सकते हैं, पर उस चीज़ के लिए ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि लाइट और डार्क का थोड़ा सा फ़र्क रखिएगा, जिससे आपकी डिज़ाइन थोड़ी अच्छी दिखने लग जाए। अदरवाइज़ अगर आपको नहीं समझ आ रहा हो तो इसको कंप्लीट देखिएगा कि मैंने कैसे किया है। मैंने नीचे मैंने डार्क फिल किया है, एलिफेंट में डार्क फिल किया है, तो मैं थोड़ा सा इसमें कंगूरे के डिज़ाइन में कुछ एक्स्ट्रा लाइंस इसमें ऐड कर रही हूँ, जिससे ये थोड़ा सा अच्छे से दिख जाए और इसका भी लुक थोड़ा सा अच्छा दिखने लग जाए। जितनी आप लाइनें और कंगूरे की डिज़ाइनें ऐड करते हो मेहंदी में, उतनी ही आपकी मेहंदी की डिज़ाइन अच्छी ही दिखेगी। इससे आपकी मेहंदी की डिज़ाइन मेसी या फिर गंदी नहीं होगी, मतलब बिल्कुल ऐसा कह सकते हैं गंदी दिख रही है, बहुत बार बार ले ली है, ऐसा नहीं है। आप जितनी लाइनें और जितने कंगूरे की डिज़ाइनें यूज़ करोगे, आपकी डिज़ाइन उतनी ही अच्छी होती जाएगी। इसमें मैंने फिर बेल्स लिए, घंटियों के डिज़ाइन लिए, जिससे मेरा ये डिज़ाइन और भी अच्छा लगने वाला है। इसको मैंने बिल्कुल ऐसा दिखाया है जैसे कि हॉरिजॉन्टल में बिल्कुल बेल्स अपनी एक ही साइड में जाती है, सेम मैंने वही चीज़ इसमें की है, सारी बेल्स को एक साइड थोड़ा सा पुश रखा है। तो इन छोटी-छोटी चीज़ों से ही ये सारी चीज़ें अच्छी दिखती है। इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा डिज़ाइन दे दिया है एंड के लिए। अब मैंने इसमें लाइनें ड्रॉ करूँगी।
इसमें दो तीन लाइनें मैं ड्रॉ कर रही हूँ, जिससे वही है कि चीज़ अच्छी दिखने लग जाए। सेम इधर साइड भी करूँगी। अम्ब्रेला में आप कोई और डिज़ाइन भी ड्रॉ कर सकते हो अगर आपको आती हो तो। ये मैं नॉर्मली beginners के लिए बता रही हूँ ताकि थोड़ा इजी भी रहे और अच्छे से क्रिएट भी हो, जो कि अगर आप किसी ब्राइड पे बनाते हो तो आपको काफ़ी अच्छे से उसका वर्क मिले, तो उस हिसाब से मैंने ये चीज़ ड्रॉ की है। आप यही सेम अम्ब्रेला डिज़ाइन की फीलिंग उस वाले अम्ब्रेला में भी कर सकते हैं जो कि मैंने ऊपर बनाया है। ये हॉरिजॉन्टल है, वो वर्टिकल है, उसमें भी ये फीलिंग इजीली हो सकती है। फीलिंग करने का तरीका सही होना चाहिए बस, बाकी कुछ इसमें मैटर नहीं रखता कि आप क्या कर रहे हैं क्या नहीं, बस फिनिशिंग दिखनी चाहिए हर चीज़ में। तो ये वाला मैं आपको फिल करके बता देती हूँ, नेक्स्ट आप खुद करिएगा। तो ये मैं जल्दी जल्दी फिल कर देती हूँ। वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है। आई होप आपको इसमें जो भी मैंने बताया वो आपको अच्छे से समझ आया हो। अगर कोई मिस्टेक रह जाती है, इनकेस आपको कुछ नहीं समझ आता है तो मुझसे comment box में कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। कोई भी बात हो, कोई भी चीज़ हो, आप मेरे से mehndi se releted सारी चीज़ें आप comment box में मेरे से पूछ सकते हैं। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ा सा भी प्रॉफिट होता है तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, जिससे मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा और मैं इस तरह की और बहुत सारी वीडियोस आपको प्रोवाइड करा सकूँगी। और जल्दी से लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Bye bye.